नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Narayan एक बार फिर आप लोगों के साथ। दोस्तों, एक बूढ़ा व्यक्ति था जिसके तीन बेटे थे। तीनों बेटे आपस में हमेशा लड़ाई झगड़ा किया करते थे। संपत्ति के लिए उनमें इतना विवाद था कि आए दिन उनमें मारपीट हुआ करती थी, आए दिन वो लड़ते और झगड़ते रहते थे। बूढ़े व्यक्ति ने लाख कोशिश की, अपने पूरे जीवन भर कोशिश करता रहा कि हमारे बेटे आपसी तालमेल में रहें, प्रेम व्यवहार से रहें, लेकिन वो तीनों बेटे आपस में तालमेल बिठाकर कभी नहीं रह पाए। अंत में एक दिन अचानक बूढ़े व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। उन्होंने अपने वसीयत में लिखा कि मुझे सबसे ज़्यादा प्रिय लाल रंग की रुमाल थी, बक्से से निकालो और उस लाल रुमाल को मेरे हाथ में बांध दो, मैं उन्हें लेकर अपने साथ जाना चाहता हूँ। तीनों बेटे ने उसी प्रकार से किया। अपने पिता की अंतिम इच्छा को पूरा करने के लिए लाल रंग की रुमाल निकाली और पिता के हाथ में बांध दिया। ब्राह्मण को जब बुलाया गया अंतिम संस्कार करने के लिए, तो थोड़ी देर बाद जब ब्राह्मण ने हाथ में लाल रुमाल देखा, वो भी फटा हुआ था, तो उन्होंने अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया। बोले, ऐसे अंतिम संस्कार हम नहीं कर सकते। उनके बेटों ने कहा कि मेरे पिता की अंतिम इच्छा यही थी कि उनके साथ उनका ये रुमाल जाए, इसलिए आपको करना पड़ेगा। ब्राह्मण नाराज हुए, गुस्से गुस्से में आए और बोले, ये हमें बहुत बड़ा पाप लगेगा, दोष लगेगा, हम पुरानी कोई भी चीज़ लेकर अंतिम संस्कार नहीं कर सकते। अंत में वो ब्राह्मण नाराज होकर चले गए। तभी एक व्यक्ति आया और उस व्यक्ति ने तीनों बेटों के हाथ में एक एक पत्र पकड़ाया। उस पत्र में लिखा हुआ था, बूढ़े व्यक्ति ने लिखा था, अपने बेटों के लिए लिखा था कि बेटे, लाख कोशिश करने के बावजूद मैं एक फटा हुआ रुमाल अपने साथ लेकर नहीं जा पाया। मेरी सारी संपत्ति, धन दौलत सब कुछ यहीं की यहीं धरी रह गई। इसी प्रकार से तुम्हारे साथ भी होगा। धन दौलत संपत्ति सारी कुछ यहीं की यहीं रह जाएगी, कुछ भी तुम ले जा लेकर नहीं जा पाओगे। इसलिए जीवन में आज से सीख कर लो कि तुम कभी मारपीट नहीं करोगे, संपत्ति के लिए कभी लड़ोगे नहीं, आपस में किसी भी तरह का विवाद नहीं करोगे। दोस्तों, हर इंसान के साथ यही होता है। उसके साथ संपत्ति नहीं जाती, उसके साथ धन दौलत नहीं जाता, उसके साथ उसकी पूंजी और उसका पैसा नहीं जाता, सब कुछ यही धरा का धरा रह जाता है। सिर्फ जाता है उसका प्रेम व्यवहार, उसका स्नेह, उसका जो सामाजिक जीवन होता है, जो अच्छे काम होते हैं, कर्म होते हैं, वो अच्छे कर्म उसके साथ जाते हैं। इसलिए हमें अच्छे कर्म करने चाहिए, अच्छा व्यवहार करना चाहिए, लोगों से प्रेम व्यवहार के साथ रहना चाहिए, कभी धन दौलत और पूंजी के नाते से आपसी विवाद नहीं करना चाहिए। दोस्तों, हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और अपने महत्वपूर्ण सुझाव हमारे कमेंट्स बॉक्स में जाकर ज़रूर दीजिए। अभी तक हमारे बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। नमस्कार।